Hello guys, welcome back to my YouTube channel. आज मैं आपके लिए chromatography की थर्ड वीडियो लेकर आई हूँ, जिसमें हम डिस्कस करने वाले हैं Size Exclusion Chromatography के बारे में। जो Size Exclusion Chromatography है, इसके नाम से पता चल रहा है कि इसमें जो मॉलिक्यूल्स होते हैं वो साइज के बेसिस पे सेपरेट होते हैं, मतलब उनको साइज के बेसिस पे एक्सक्लूड किया जाता है। सो, इसको हम मॉलिक्यूलर सीव chromatography भी बोलते हैं, क्योंकि ये मॉलिक्यूल्स को सीव करती है, मतलब मॉलिक्यूल्स को क्या करती है, छानती है। जिस प्रकार से एक छन्नी होती है, उसमें हम अगर हमारे पास दो तरह के दाने मिक्स हो गए हैं किसी अनाज के, कुछ छोटे हैं कुछ बड़े हैं, तो हम उसके लिए एक छन्नी की हेल्प से उसको सेपरेट करते हैं, जिसमें क्या होता है जो बड़े साइज़ के होते हैं वो ऊपर रह जाते हैं और जो छोटे साइज़ के होते हैं वो छन्नी के पोर से नीचे चले जाते हैं। सो, इसलिए जो ये Size Exclusion Chromatography है, इसको मॉलिक्यूलर सीव chromatography भी कहा जाता है, क्योंकि इसमें जो मॉलिक्यूल्स होते हैं वो उसके साइज और शेप के बेसिस पे सेपरेट होते हैं। सो, जो ये Size Exclusion Chromatography होती है, इसमें जो कॉलम मैट्रिक्स होता है उसको फिल किया जाता है एक पोरस जेल बीड्स से, मतलब उसके अंदर पोरस जेल के बीड्स फिल किए जाते हैं जो कि बने हुए होते हैं इनसॉल्युबल हाइड्रेटेड पॉलीमर से। साइज एक्सक्लूजन जो chromatography है, एक Column Chromatography है। इसमें हमारे पास एक कॉलम है, कॉलम के अंदर हमने पोरस जेल बीड्स डाल दिए, ठीक है, जो कि किसके बने हुए होते हैं, जो बने हुए होते हैं इनसॉल्युबल और हाइड्रेटेड पॉलीमर से। अब जो ये इनसॉल्युबल और हाइड्रेटेड जो पॉलीमर्स होते हैं, इसमें आते हैं पॉलीएक्राइलेमाइड, डेक्सट्रिन और एगरोस। अब जो ये बीड्स होते हैं, पोरस बीड्स जो हमने कॉलम के अंदर डाल दिए हैं, ये स्टेशनरी फेज का काम करेंगे। सो जो ये Size Exclusion Chromatography है, इसमें आती है जेल परमिएशन chromatography और जेल फिल्ट्रेशन chromatography. मतलब जो Size Exclusion Chromatography है, इसमें दो तरह के मोबाइल सॉल्वेंट यूज होते हैं, जिसके बेसिस पे ये दो तरह की होती हैं। अगर हमारे पास जेल परमिएशन chromatography है तो उसके अंदर जो मोबाइल सॉल्वेंट होगा वो ऑर्गेनिक होएगा, ठीक है। ऑर्गेनिक का मतलब है कि जिस तरह से होता है अल्कोहल, ठीक है। और जो ये जेल फिल्ट्रेशन chromatography है, इसके अंदर जो मोबाइल सॉल्वेंट होगा वो एक्वस होगा। एक्वस का मतलब होता है कि हमारे पास वाटर है, वाटर के अंदर हमारे पास कुछ मॉलिक्यूल्स है जिसको हमने सेपरेट करना है, मतलब वाटर कंटेनिंग जो सॉल्यूशन होता है उसको बोलते हैं एक्वस। अब जो ये Size Exclusion Chromatography होती है, इसका बेसिक बहुत सिंपल है। मान लीजिए हमारे पास एक सॉल्यूशन है, ठीक है, अगर सॉल्यूशन में अलग अलग साइज के मॉलिक्यूल्स हैं तो उसको सेपरेट करने के लिए हम Size Exclusion Chromatography का यूज करेंगे, ठीक है। एक सॉल्यूशन है, उसके अंदर मॉलिक्यूल्स हैं, कुछ छोटे हैं कुछ बड़े हैं, तो उसको हम पास करवाएंगे कॉलम से। कॉलम के अंदर आपको पता है उसके अंदर पोरस जेल बीड्स होते हैं। अब जो मॉलिक्यूल्स है वो किस तरह से सेपरेट होंगे, जो मॉलिक्यूल्स पोर्स से छोटे होंगे, मतलब जो कॉलम मैट्रिक्स है उसके अंदर पोरस जेल के बीड्स है। पोरस का मतलब है कि जो बीड्स है उसमें भी पोर्स है। अब जो मॉलिक्यूल्स उन पोर्स से छोटे होंगे वो उन पोर्स के अंदर एंटर कर जाएंगे, बीड्स के पोर के अंदर चले जाएंगे, और जो लार्जर मॉलिक्यूल्स होंगे वो उसके अंदर नहीं जाएंगे, वो बाहर बाहर से ही फटाफट बाहर निकल जाएंगे, वो एक्सक्लूड हो जाएंगे कॉलम से बाहर, ठीक है। इसलिए जो लार्जर मॉलिक्यूल्स होंगे वो पहले एल्यूट होंगे और जो स्मॉलर मॉलिक्यूल्स होंगे वो बाद में एल्यूट होंगे, क्योंकि जो स्मॉलर मॉलिक्यूल्स होते हैं वो क्या करेंगे, वो पोर्स के अंदर चले जाएंगे, बीड्स के अंदर पोर्स हैं उन पोर्स के अंदर चले जाएंगे, वहां पे फंस जाएंगे वो, ठीक है। अब वहां से वो निकलेंगे, फिर हो सकता है आगे दूसरा बीड आ गया, उसके अंदर भी पोर है, उसमें फंस गए। इस तरह से होते होते जो उनका जो पाथ है वो उनको ज़्यादा लंबा ट्रैवल करना पड़ता है, मतलब उनका रास्ता ज़्यादा लंबा होता है, ठीक है, as compare to larger molecules. तो जो स्मॉलर मॉलिक्यूल्स होते हैं वो बाद में एल्यूट होते हैं और लार्जर मॉलिक्यूल्स जो होते हैं वो जल्दी एल्यूट हो जाते हैं। तो इसमें क्या होता है, जो स्मॉलर मॉलिक्यूल्स होते हैं उनका लॉन्गर रिटेंशन टाइम होता है, क्योंकि वो ज़्यादा टाइम तक कॉलम के अंदर रहते हैं। फॉर एग्जाम्पल हमारे पास एक मिक्सचर है प्रोटीन का, ठीक है, उसको हमने सेपरेट करना है with the help of size exclusion chromatography. तो हम क्या करेंगे, उस प्रोटीन के मिक्सचर को कॉलम के अंदर फिल कर देंगे। अब कॉलम के अंदर क्या है, पोरस बीड्स है, सो हमने उस मिक्सचर को कॉलम के अंदर डाल दिया। अब कॉलम के अंदर हम मोबाइल फेस यूज करेंगे बफर को, ठीक है, मतलब उन कॉलम के अंदर जो बीड्स हैं उसको हम वॉश करेंगे with the help of buffer, ठीक है। सो इसमें क्या होगा, जो प्रोटीन के मॉलिक्यूल्स जो लार्जर साइज के होंगे वो पहले एल्यूट हो जाएंगे और जो स्मॉलर साइज के होंगे वो उन बीड्स के अंदर फंस जाएंगे और वो बाद में एल्यूट होंगे। तो इसमें क्या होता है, जो मॉलिक्यूल्स होते हैं वो उनके मॉलिक्यूलर साइज के बेस पे, उनकी मॉलिक्यूलर शेप के बेस पे सेपरेट होते हैं। मतलब इसमें जो एल्यूजन होता है वो डिक्रीजिंग ऑर्डर में होता है, ठीक है। मतलब पहले जो है वो बड़े एल्यूट होंगे, फिर उससे छोटे, फिर उससे छोटे, फिर उससे छोटे, फिर सबसे छोटे, ठीक है। इस तरह से इसमें एल्यूजन होता है। अब Size Exclusion Chromatography में एक टर्म आती है Exclusion limit, ठीक है। जो ये बीड्स होते हैं, मतलब कॉलम मैट्रिक्स के अंदर जो हम बीड्स डालते हैं उनकी एक Exclusion limit होती है। अब ये Exclusion limit क्या है, the molecular mass of the smallest molecule unable to penetrate the pores of a given gel. हमारे पास एक जेल है, जेल के जो बीड्स हैं, अब उसके अंदर जो छोटे मॉलिक्यूल्स हैं वो अंदर चले जाते हैं, ठीक है। मैंने आपको ये पीछे समझाया कि जो छोटे मॉलिक्यूल्स होंगे वो बीड्स की जो पोर है उसके अंदर चले जाते हैं और जो बड़े साइज के मॉलिक्यूल्स हैं वो बाहर बाहर से एल्यूट हो जाते हैं, ठीक है। अब जो ये Exclusion limit है ये क्या है, मतलब मॉलिक्यूलर मास के बेसिस पे वो सबसे छोटा मॉलिक्यूल, जो ये मॉलिक्यूल्स हैं ये अलग अलग साइज के होते हैं, जो मॉलिक्यूलर मास के बेसिस पे जो सबसे छोटा वो मॉलिक्यूल जो पोर के अंदर नहीं जा सकता, मतलब सबसे छोटा वो मॉलिक्यूल जिससे छोटे बाकी जो मॉलिक्यूल है वो अंदर चले गए, बाकी उन छोटे मॉलिक्यूल से वो थोड़ा सा बड़ा है और बड़े मॉलिक्यूल से वो छोटा है, मतलब उस पोर्स में वो अंदर नहीं जा सकता, अगर वो थोड़ा सा छोटा होता तो शायद अंदर निकल जाता। तो सबसे छोटा वो मॉलिक्यूल जो पोर्स के अंदर नहीं जा सकता, उसका जो मॉलिक्यूलर मास होता है उसको हम बोलते हैं जेल की Exclusion limit. फॉर एग्जांपल एक जेल है सिफाडेक्स जी फिफ्टी, ठीक है, इस तरह से कई तरह की जेल होती हैं, Sephadex G twenty five, G seventy five, G ten. हम एग्जाम्पल लेते हैं सिफाडेक्स जी फिफ्टी का, ठीक है। इसमें जो इसका Exclusion limit है वो है थर्टी थाउजेंड डाल्टन, ठीक है। मतलब जो थर्टी थाउजेंड डाल्टन का मॉलिक्यूल होगा उससे छोटे जो मॉलिक्यूल होंगे वो सारे अंदर चले जाएंगे, मतलब पोर्स के अंदर, और बाकी जो इससे बड़े मॉलिक्यूल्स होंगे वो पोर्स के अंदर नहीं जा सकते। तो जो हमारे पास ये जेल के बीड्स हैं इनकी जो Exclusion limit है वो है thirty thousand dalton. I think आपको समझ आ गया होगा कि Exclusion limit क्या होती है। मॉलिक्यूलर मास के बेसिस पे वो सबसे छोटा मॉलिक्यूल जो पोर्स के अंदर नहीं जा सकता उसका जो मॉलिक्यूलर मास होता है वो जेल का Exclusion limit होता है, ठीक है। जैसे सिफाडेक्स जी फिफ्टी है उसका आ, मतलब जो Exclusion limit है वो है थर्टी थाउजेंड डाल्टन, मतलब थर्टी थाउजेंड डाल्टन से बड़े जो मॉलिक्यूल्स होंगे वो उसके अंदर नहीं जा सकते, ठीक है। अब हमारे पास जो सैंपल होता है उसका जो डिस्ट्रीब्यूशन कॉफिशिएंट होता है वो डिपेंड करता है इसके साइज के ऊपर, ठीक है। मतलब जो सॉलिड पार्टिकल्स हैं वो किस तरह से डिस्ट्रीब्यूट हो रहे हैं वो डिपेंड करता है उनके साइज के ऊपर, ठीक है। अगर तो हमारे पास मतलब कुछ इस तरह के मॉलिक्यूल्स हैं जो बड़े साइज के हैं वो फटाफट से एक्सक्लूड हो जा रहे हैं कॉलम से बाहर, ठीक है। वो जो पोरस बीड्स हैं उनके पोर के अंदर वो एंटर नहीं करते, वो बाहर बाहर से निकल जाते हैं, तो उनका जो डिस्ट्रीब्यूशन कॉफिशिएंट होगा वो होगा ज़ीरो। और अगर वो पोर्स के अंदर चले जाते हैं, मतलब कि जो स्मॉलर मॉलिक्यूल्स होते हैं अगर वो पोर्स के अंदर चले जाते हैं, बीड्स के अंदर जो पोर्स होते हैं उनके अंदर चले जाते हैं, तो उनका जो डिस्ट्रीब्यूशन कॉफिशिएंट होगा वो होगा वन, ठीक है। मतलब जो ये डिस्ट्रीब्यूशन कॉफिशिएंट की वैल्यू है ये ज़ीरो से वन के बीच में होती है।
जो Size Exclusion Chromatography होती है उसमें जो पोरस जेल बीड्स हम यूज़ करते हैं वो किसके बने हुए होते हैं, वो इनसॉल्युबल और हाइड्रेटेड पॉलीमर्स के बने हुए होते हैं, जिसमें आते हैं पॉलीएक्राइलेमाइड, डेक्सट्रिन और एगेरोस। अब इसके दो दो एग्जाम्पल मैं आपके लिए लेकर आई हूँ। इसके बहुत सारे एग्जाम्पल्स हैं, बट ये दो एग्जाम्पल के थ्रू मैं आपको समझाती हूँ कि जैसे कि डेक्सट्रिन है, ठीक है, डेक्सट्रिन में आता है सिफाडेक्स जी ट्वेंटी फाइव। अब जो ये सिफाडेक्स जी ट्वेंटी फाइव है, इसकी जो Exclusion limit है, मतलब इसकी जो फ्रैक्शनेशन लिमिट है वो है वन थाउजेंड से फाइव थाउजेंड के बीच में, ठीक है। और जैसे कि सिफाडेक्स जी फिफ्टी है, इसकी है फिफ्टीन हंड्रेड टू थर्टी थाउजेंड के बीच में। और इसी तरह जो दूसरा आता है वो आता है पॉलीएक्राइल एमाइड। पॉलीएक्राइल एमाइड में आता है बायोजेल पी टू, जिसकी हंड्रेड टू एटीन हंड्रेड लिमिट है, ठीक है। और बायोजेल पी सिक्स आता है, इसकी है वन थाउजेंड टू सिक्स थाउजेंड, ठीक है। मतलब ये वन थाउजेंड से लेकर सिक्स थाउजेंड तक इसकी क्या है, Exclusion limit है, मतलब इसकी फ्रैक्शनेशन लिमिट है कि इस रेंज तक ये जो मॉलिक्यूल्स होते हैं वो इसके अंदर जा सकते हैं, ठीक है। और इसी प्रकार नेक्स्ट आता है हमारे पास एगेरोज। एगेरोज में आता है सेफेरोज टू बी, जिसकी जो फ्रैक्शनेशन लिमिट है वो है two into ten to power six to twenty five into ten to power six, ठीक है। और इसी प्रकार सेफेरोज फोर बी आता है, उसकी है three into ten to power five to three into ten to power six. अब आप सोच रहे होंगे कि जो Size Exclusion Chromatography है उसमें साइज का क्या पता चलता है, ठीक है। तो उसमें अगर हमें किसी सॉलिड के साइज के बारे में पता करना होता है तो उसका जो टोटल वॉल्यूम होता है उसको तीन पार्ट्स में डिवाइड करते हैं। मतलब किसी भी सॉलिड के साइज के बारे में इंफॉर्मेशन पता करने के लिए जो Size Exclusion Chromatography होती है उसमें जो टोटल वॉल्यूम होता है वो तीन पार्ट्स में डिवाइडेड होता है। पहला आता है void volume. Void volume क्या होता है? The volume external to the packing material. अब जो कॉलम होता है, कॉलम के अंदर बीड्स होते हैं छोटे छोटे, ठीक है। अब वो ऐसा तो है नहीं कि वो बीड्स उन्होंने पूरा का पूरा कॉलम जो है वो कवर कर लिया है, उन बीड्स के बीच में भी कुछ स्पेस होता है, वो जो स्पेस होता है उन बीड्स के बीच में उसको हम बोलते हैं void volume, ठीक है। इसी प्रकार दूसरा आता है internal volume. Internal volume क्या होता है? The volume contained within the porous beads. मैंने आपको बोला कि जो बीड्स होती हैं कॉलम मैट्रिक्स के अंदर, उसके अंदर पोर्स होते हैं, वो पोरस बीड्स होते हैं, इसलिए उसके अंदर जो पोर्स होते हैं उनके अंदर का जो वॉल्यूम होता है उसको हम बोलते हैं internal volume और उसको डिनोट करते हैं वी आई से।
अब नेक्स्ट हमारे पास आता है bed volume, जिसको हम वी जी से डिनोट करते हैं। The volume occupied by the packing material itself, मतलब जो बीड्स ने वॉल्यूम ऑक्यूपाई किया है उसको हम बोलेंगे bed volume. तो टोटल वॉल्यूम अगर हमने निकालना होगा तो उसको हम कैसे कैलकुलेट करेंगे, वी टी मतलब total volume is equal to void volume plus internal volume plus bed volume, ठीक है। इन तीनों को मिलाकर जो वॉल्यूम आएगा उसको हम बोलते हैं total volume of the column, ठीक है। अब आपके दिमाग में ये क्वेश्चन होगा कि जो ये void volume है या फिर internal volume है, इसको हम किस तरह से डिटरमाइन कर सकते हैं। तो इसको डिटरमाइन करने के लिए मेजर करना पड़ता है elution volume of large solutes और elution volume of small solute. मतलब जो लार्ज सॉल्यूट का एल्यूजन वॉल्यूम है उसको डिफरेंट मेजर करना पड़ेगा और जो स्मॉल सॉल्यूट का एल्यूजन वॉल्यूम है उसको अलग से मेजर करना पड़ेगा, ठीक है। अब इन दोनों को मेजर करके ही हम डिटरमाइन कर सकते हैं the value of void volume and internal volume. तो इसको हम किस तरह से डिटरमाइन करते हैं इसको बाद में समझते हैं। पहले मैं आपको diagram के थ्रू समझाती हूँ कि साइज एक्सक्लूजन जो क्रोमेटोग्राफी होती है वो किस तरह से काम करती है। अब ये आप diagram देख रहे हो, ये है हमारे पास एक कॉलम, ठीक है, मतलब ये पैक्ड कॉलम है। इसके अंदर हमने पैक कर रखा है ये छोटे छोटे पोरस जेल बीड्स। ये पॉली एक्राइलेमाइड के भी हो सकते हैं, डेक्सट्रन के हो सकते हैं। ये हमने इसके अंदर पैक कर दिए हैं पूरी तरह से, ठीक है। और ये हमने यहाँ पे सैंपल अप्लाई किया। ये जो सैंपल है इसमें कुछ छोटे मॉलिक्यूल्स हैं और कुछ बड़े मॉलिक्यूल्स हैं। अब हम चाहते हैं कि इन मॉलिक्यूल्स को हमने सेपरेट करना है, ठीक है। तो जैसे ही हम इसमें मोबाइल फेस को ऊपर से अप्लाई करते हैं तो जो ये मॉलिक्यूल्स है ये अपने साइज के या फिर शेप के बेसिस पे यहाँ से ट्रैवल करेंगे, ठीक है। जो ये लार्जर मॉलिक्यूल्स होंगे ये इन स्पेसेस के बीच से होते हुए यहाँ से नीचे की तरफ ट्रैवल करेंगे, ठीक है। और जो स्मॉलर मॉलिक्यूल्स होंगे ये जो ये बीड्स है इसमें जो पोर्स होते हैं ये उनके अंदर फंस जाएंगे, ठीक है, मतलब ये उनके अंदर चले जाएंगे। इस तरह से इनको ट्रैवल करने में ज़्यादा टाइम लगेगा, एक के पोर के अंदर चले गए फिर दूसरे तीसरे, मतलब इस तरह से कहीं पे भी ये फंस सकते हैं। तो इनका जो ट्रैवलिंग मतलब पाथ होता है वो ज़्यादा होता है, मतलब लॉन्गर पाथ होता है इनका as compare to larger molecules, ठीक है। तो जो ये लार्जर मॉलिक्यूल्स होंगे ये फटाफट से एल्यूट हो जाएंगे और जो ये छोटे वाले हैं ये उलझ जाएंगे इन पोर्स के बीच में और इनको एल्यूट होने में टाइम लगेगा, ठीक है। तो हमारे पास ये सैंपल है। अब यहाँ पे आप देख रहे हैं कि जो ये लार्ज साइज के मॉलिक्यूल्स हैं ये नीचे की तरफ जल्दी पहुंच रहे हैं, मतलब ये जल्दी ट्रैवल कर रहे हैं क्योंकि ये बड़े हैं, ये उन पोर्स के अंदर नहीं जा सकते, उन पोर्स का साइज छोटा है, जो इन बीड्स के अंदर पोर्स हैं उनका साइज छोटा है इसलिए उनके अंदर नहीं जा सकते, तो ये बाहर बाहर से ही फटाफट नीचे की तरफ मूव कर रहे हैं। और जो ये छोटे वाले जो ये मॉलिक्यूल्स हैं ये इन बीड्स के अंदर जो पोर्स हैं ये उसमें फंस जाएंगे, मतलब इनको बाहर निकलने में थोड़ा टाइम लगेगा, इसलिए ये बाद में एल्यूट होंगे, ठीक है। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं कि जो ये लार्जर मॉलिक्यूल्स हैं ये पहले एल्यूट हो गए हैं और जो ये स्मॉलर मॉलिक्यूल्स हैं ये पीछे रह गए हैं, इनको एल्यूट होने में टाइम लगेगा। अब आप सोच रहे होंगे कि जो ये बीड्स होते हैं, पोरस जेल बीड्स जो होते हैं, इसमें छोटे मॉलिक्यूल्स कैसे फंस सकते हैं। मतलब आप साइंस को समझना चाहते हो तो आपकी इमेजिनेशन स्किल जो है वो अच्छे होने चाहिए, ठीक है। हाँ, मतलब आप हर एक चीज़ को जो प्रैक्टिकली परफॉर्म करके नहीं देख सकते, आपको कुछ चीज़ों को समझने के लिए उसकी इमेजिनेशन करनी पड़ती है, इसलिए आप यहाँ पे भी इमेजिन करोगे तो आपको ये सब कुछ समझ आ जाएगा, ठीक है। अब जो ये बीड्स जो है इसमें, इसके अंदर छोटे छोटे पोर्स हैं। अब मैं एक बीड को आपको थोड़ा बड़ा करके दिखाती हूँ कि किस तरह से इसमें जो स्मॉलर मॉलिक्यूल्स होते हैं वो इसके अंदर ट्रैप हो जाते हैं, मतलब वो इसके अंदर से ट्रैवल होते हुए फिर वो नीचे की तरफ आते हैं और फिर लास्ट में एल्यूट होते हैं, ठीक है। अब ये जो आप diagram देख रहे हो ये एक सिंगल बीड है, ठीक है। अब इसके अंदर मैंने ये जो कैविटी सी डिजाइन कर रखी है ये है पोर्स, ठीक है। अब जो छोटे मॉलिक्यूल्स होते हैं वो इन पोर्स के अंदर फंस जाते हैं, मतलब वो ट्रैवल करते करते उनके आगे ये बीड्स के जो पोर्स है वे आते हैं और ये इसमें फंस जाते हैं, इसलिए इनको यहाँ से बाहर निकलने में थोड़ा टाइम लगता है। और जो लार्जर मॉलिक्यूल्स होंगे ये यहाँ से सीधे चले जाएंगे और जो छोटे मॉलिक्यूल है हो सकता है यहाँ से आए फिर यहाँ पे फंस गए, अब ये जो ये बीड है ये थोड़ा सा इधर को घूमा फिर ये बाहर निकले, ठीक है। तो इनको यहाँ से यहाँ तक मूव करने में इतना लंबा रास्ता तय करना पड़ा, जबकि जो ये लार्जर मॉलिक्यूल है ये डायरेक्टली यहाँ से निकल गया। इसलिए जो बड़े मॉलिक्यूल होते हैं वो जल्दी एल्यूट होते हैं और जो स्मॉलर मॉलिक्यूल्स होते हैं वो इन पोर्स के अंदर ट्रैप हो जाते हैं और उनको वहां से निकलने में थोड़ा टाइम लगता है। सो Size Exclusion Chromatography में जो मॉलिक्यूल्स होते हैं वो कुछ इस तरह से सेपरेट होते हैं। अब हम diagram के थ्रू समझ लेते हैं कि void volume क्या होता है। हम ये एक सिंगल कॉलम ले लेते हैं। ये जो कॉलम है इसके अंदर ये बहुत सारे पोरस जेल के बीड्स हैं, ठीक है। और इन बीड्स के बीच में स्पेस है, आप देख सकते हैं कि इन बीड्स के बीच में कुछ खाली स्पेस है, इस स्पेस को हम बोलते हैं void volume. दूसरा आता है internal volume. Internal volume क्या होता है, जैसे हमारे पास एक बीड है, अब इसके अंदर जो ये स्पेस है, ठीक है, मतलब एक बीड के अंदर जो पोर्स होते हैं उनके बीच में जो स्पेस होता है उसको हम बोलते हैं internal volume. और तीसरा आता है bed volume. अब bed volume क्या होता है, जो इन बीड्स ने स्पेस ऑक्यूपाई कर रखा है, ठीक है, उसको हम बोलते हैं bed volume. तो टोटल वॉल्यूम निकालने के लिए हमें इन तीनों को प्लस करना पड़ेगा, तभी हमारे पास टोटल वॉल्यूम आएगा, ठीक है। मतलब सॉलिड का टोटल वॉल्यूम हमने कैलकुलेट करना है अगर, तो हमें इन तीनों को प्लस करना पड़ेगा। तो इसमें एक आएगा void volume, दूसरा आएगा internal volume और तीसरा आएगा bed volume, ठीक है। इन तीनों को प्लस करके हमारे पास टोटल वॉल्यूम आ जाएगा, ठीक है। सो, हम बात कर रहे थे कि एल्यूजन वॉल्यूम को कैलकुलेट करके, मतलब एल्यूजन वॉल्यूम को मेजर करके हम void volume और internal volume को डिटरमाइन कर सकते हैं, ठीक है। अब ये एल्यूजन वॉल्यूम क्या होता है? The volume of solvent required to elute the solute from the column after it has first contacted the gel. अब मैंने आपको diagram में दिखाया है कि हमारे पास इस तरह से एक कॉलम होता है, ठीक है। इस कॉलम के अंदर बहुत सारे पोरस जेल के बीड्स होते हैं। मान लो ये यहाँ से बीड्स स्टार्ट हुआ, ठीक है। अब जब हमारे पास सॉल्वेंट हम इसमें ऐड करेंगे तो जब सॉल्वेंट यहाँ से आएगा और इस सरफेस को टच करेगा, ठीक है, उसके बाद से हम कैलकुलेट करेंगे इसका क्या, एल्यूजन वॉल्यूम। अब हमारे पास जो सॉल्वेंट है इससे पीछे वो कितना है उससे हमारे को कोई लेना देना नहीं है। जब वो इस सरफेस को टच करेगा और इससे आगे वो ट्रेवल करते करते यहाँ पे पहुंचेगा तो वो होगा हमारा एल्यूजन वॉल्यूम, ठीक है। अब एल्यूजन वॉल्यूम को कैलकुलेट करने के लिए हमें void volume, internal volume और bed volume के बारे में पता होना चाहिए, ठीक है। सो एल्यूजन वॉल्यूम क्या होता है? एल्यूजन वॉल्यूम मेनली ये रिलेटेड होता है void volume से एंड internal volume से, ठीक है। सो सिंपली मैं आपको बताऊं कि जो एल्यूजन वॉल्यूम होता है वो क्या होता है कि कितना सॉल्वेंट लगा हमें इन दोनों मॉलिक्यूल को सेपरेट करने में, जो लार्ज साइज के उनको भी और जो स्मॉल साइज के उनको भी। अब जो लार्ज साइज के जो मॉलिक्यूल है वो पहले बाहर निकल जाएंगे, ठीक है। अब यहाँ से जो सॉल्वेंट हमने अप्लाई किया, जब वो इस सरफेस को वो टच किया, ठीक है, इस सरफेस को टच होने के बाद यहाँ से लेकर सारे जो लार्जर मॉलिक्यूल्स हैं उनको बाहर निकलने तक कितना जो सॉल्वेंट है वो यूज हुआ, वो है हमारा elution volume of large molecules, ठीक है। इसलिए जो और इसी तरह जो स्मॉल मॉलिक्यूल्स होते हैं उनका भी एल्यूजन वॉल्यूम इसी तरह से कैलकुलेट करते हैं कि कितना जो सॉल्वेंट है वो यूज हुआ उन स्मॉल मॉलिक्यूल्स को यहाँ से लेकर यहाँ तक निकालने में, वो स्मॉल मॉलिक्यूल का एल्यूजन वॉल्यूम हो गया, ठीक है। सो जो एल्यूजन वॉल्यूम होता है वो रिलेटेड होता है void volume से और internal volume of the column. Void volume से इसलिए रिलेटेड होता है क्योंकि जो लार्जर मॉलिक्यूल्स होते हैं वो वॉइड एरिया से ही बाहर निकलते हैं, और internal volume से इसलिए रिलेटेड होता है कि जो छोटे मॉलिक्यूल्स होते हैं वो पोरस जेल बीड्स जो होते हैं उनके पोर्स में फंस जाते हैं, इसलिए वो internal volume of the column से रिलेटेड होता है, ठीक है। सो एल्यूजन वॉल्यूम को कैलकुलेट करने का एक फॉर्मूला है V E is equal to void volume plus sigma elution volume. अब जो इसमें सिग्मा है ये क्या है, ये पार्टीशन कॉफिशिएंट है सॉल्यूट का, ठीक है। पार्टीशन कॉफिशिएंट के बारे में मैंने आपको लास्ट वीडियो में समझा दिया है। सो, जो ये सिग्मा है ये डिनोट करता है इसमें partition coefficient of the solute. मतलब सिग्मा का मतलब है कि ये डिस्क्राइब करता है कि कितना internal volume जो है वो अवेलेबल है सॉल्यूट के लिए, ठीक है। सो जो सिग्मा होता है ये जीरो से बड़ा होता है और एक से छोटा होता है, ठीक है। मतलब इसके बीच में होती है इसकी वैल्यू। हम किसी सॉल्यूट की सिग्मा वैल्यू को किसी नॉन सॉल्यूट की सिग्मा वैल्यू से कंपेयर करके उस अननोन सॉल्यूट की मॉलिक्यूलर साइज के बारे में पता कर सकते हैं। मतलब हमारे पास एक अननोन सैंपल है, उसमें अननोन सॉल्यूट्स हैं, ठीक है। उनका सिग्मा वैल्यू जो आएगी हमारे पास उसको हम कंपेयर करेंगे नॉन सॉल्यूट की सिग्मा वैल्यू से। तो इस तरह से हमें जो अननोन सॉल्यूट होंगे हमारे पास उसके मॉलिक्यूलर साइज के बारे में पता चल सकता है। और इसी तरह से अगर हम बहुत सारे नॉन सॉलिड को मतलब सीरीज वाइज हम Size Exclusion Chromatography करते हैं उसकी, तो उससे क्या होता है हमारे पास एक रिलेशनशिप बिल्ड होता है पार्टीशन कॉफिशिएंट और साइज के बीच में, ठीक है। मतलब हमारे पास बहुत सारे सॉल्यूट्स हैं नॉन साइज के, अब उनको हम Size Exclusion Chromatography करेंगे तो इस तरह से हमें एक रिलेशनशिप मिलता है जिससे हम पता कर सकते हैं कि पार्टीशन कॉफिशिएंट और साइज के बीच में क्या रिलेशनशिप है, ठीक है। तो इस तरह से कुछ जो है Size Exclusion Chromatography काम करती है। आई होप आपको समझ आ गया होगा। अगर आपको इसमें कोई कंफ्यूजन हो तो आप मुझे comment box में कमेंट कर सकते हो। आज की वीडियो में बस इतना ही। अगर आपको मेरी वीडियो पसंद आई हो तो मेरी वीडियो को लाइक करना, मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना और वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा share करना। Thank you for watching.